Scooter के इस पैनल में आप देख सकते हो कि कितना ज़्यादा Scratch लगा हुआ है। अब यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से जो स्क्रैच रिमूवल क्रीम है उसे लगा दिया। चलिए हम लोग इसे वाइप करते हैं और फिर देखते हैं कि रिजल्ट क्या आता है। Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, पिछले काफ़ी समय से आप में से बहुत से लोगों का कमेंट आ रहा था कि सर Bike, Car, Scooter इन सभी गाड़ियों में अगर Scratch लग जाए तो उसे कैसे निकाला जाए। स्क्रैच रिमूवल जो हमारे क्रीम वगैरह आते हैं उनके ऊपर मैं आप वीडियो बनाओ। तो आगे इस वीडियो में आपको इसी चीज़ को, Scratch को रिमूव करके प्रैक्टिकली दिखाने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले मैं ये क्लियर करना चाहूँगा कि ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि स्पॉन्सर्ड वीडियो में कंपनी क्या कहती है कि भाई जो प्रोडक्ट का क्वालिटी है, जो बेस्ट चीज़ है वो बता दो, जो नेगेटिव पॉइंट है, जो बुराइयाँ है वो नहीं बताओ। तो चूंकि ये स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है तो जो फैक्ट है, जो सच्चाई है, वही मैं आपके साथ शो करने वाला हूं। तो आगे इस वीडियो को पूरा देखें। साथ ही आगे इस वीडियो में मैं इस मोटोमैक्स के 2K rubbing compound का यूज करने वाला हूं। ये 100 ग्राम, 200 ग्राम दोनों तरह के बॉटल्स में आता है। इसे मैंने ऑनलाइन अमेजॉन से अपने यूज करने के लिए मंगाया। वैसे मैं आपको बताना चाहूंगा कि 100 ग्राम का जो प्राइस है वो जस्ट सिक्सटी टू रुपीज़, बासठ रुपए है, और 200 ग्राम का जो प्राइस है वो है छियानवे रुपए, नाइन्टी सिक्स रुपीज़। दोनों ही जो प्राइस है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिलने वाला है। तो अगर आपको ये यूजफुल लगे तो आप इसे वहां पर जाके ऑर्डर कर सकते हो। मेरे पास ये जो 100 ग्राम का बॉटल है वो है। वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि इससे पहले के वीडियोस में मैंने आपको जो मोटो व्लॉगिंग का गियर होता है, जो राइडिंग गियर होता है, राइडिंग एसेसरीज होता है, Bike में, Scooter में, और भी बहुत सारे यूनिक गैजेट्स होते हैं, बहुत सारे यूजफुल सिक्योरिटी प्रोडक्ट्स होते हैं, और भी कई तरह के प्रोडक्ट होते हैं, इनका यूज किया जाता है। इन सब के ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है। सारे ही प्रोडक्ट का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिलने वाला है। तो इनमें से अगर कोई प्रोडक्ट आपके लिए यूजफुल लगे तो आप वहां पर जाके उन्हें भी चेक कर सकते हो। तो आगे इस वीडियो को पूरा देखें। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। और फ्रेंड्स, सबसे पहले आप इस Scooter का ये जो कंप्लीट जो राइट साइड का पैनल है इसे देखो, क्योंकि इस पे ही हम लोग जो स्क्रैच रिमूवल जो क्रीम है उसे यूज़ करने वाले हैं। इन जनरल यूट्यूब में देखो अब क्या होता है कि अक्सर बहुत से लोग क्या करते हैं कि छोटा मोटा Scratch लगा देते हैं और उसे रिमूव करके दिखा देते हैं कि हाँ ये रिमूव हुआ नहीं हुआ, लेकिन उससे किसी प्रोडक्ट की सही टेस्टिंग नहीं होती। तो आप इस पैनल को अगर ध्यान से देखोगे तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे छोटे बड़े बहुत सारे आपको Scratch देखने को मिल रहे हैं। कुछ Scratch की वजह से क्या है कि पेंट निकल गया है, कुछ के वजह से पेंट नहीं निकला है, बहुत सारे लंबे Scratch है, छोटे Scratch है, मोटे Scratch है, पतले Scratch है। आप देखो कंप्लीट टेस्टिंग इस तरह के पैनल में ही किसी प्रोडक्ट की हो सकती है। साथ ही आप यहाँ पे ये भी देख रहे हो कि आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है कि अक्सर जो वॉल वगैरह होता है या जो डोर होता है उसका भी जो पेंट निकल जाता है वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो आगे इस वीडियो में आपको इसी पैनल में कंप्लीट जो क्रीम है उसे लगा के इसकी टेस्ट करके देखता हूं कि ये सही से काम कर रहा है कि नहीं काम कर रहा है।
चलिए अब मैं ये जो मोटोमैक्स का 2K rubbing compound है इसे खोल लेता हूँ, ठीक है। फटाफट से बिना टाइम गवाए मैं आपको दिखा भी देता हूँ एक बार। तो यहाँ पे आप देख लो कि क्रीम कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है। वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि इन जनरल क्या होता है कि ये जो हमारा रबिंग कंपाउंड है तो जहाँ पे Scratch होता है वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि थोड़ा सा लगा देते हैं रब करने के लिए। लेकिन चूंकि यहाँ पे हम लोग कंप्लीट पैनल की टेस्टिंग करने वाले हैं तो मैं अभी क्या करने वाला हूँ कि जो कंप्लीट पैनल है इस पर ही इसे अच्छी तरह से स्प्रेड कर देता हूँ, इसे अच्छी तरह से लगा देता हूँ, ठीक है। उंगलियों से मैं लगाने वाला हूँ तो मैं कंप्लीट पैनल में लगाऊंगा ताकि इसकी प्रॉपर अच्छी तरह से टेस्टिंग हो सके। और जब तक मैं इसे अच्छी तरह से यहाँ पर लगा रहा हूँ तब तक अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके फटाफट से आप लोग बेल आइकन को भी जरूर से दबा दें ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको इसी तरह से नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस स्क्रैच रिमूवल रबिंग कंपाउंड को आप मेटल बॉडी और फाइबर बॉडी दोनों के ही पेंटेड पार्ट में आसानी से यूज कर सकते हो। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख लो कि मैंने जो रबिंग कंपाउंड ऊपर से नीचे तक आप देख लो कि अच्छी तरह से मैंने इसे यहाँ पे लगा दिया है। और चूंकि मैंने बड़े पैनल में लगाया है फिर भी आप यहाँ पे एक बार बॉटल में देख लो, ठीक है, कि ऑलमोस्ट आधा तो बचा ही हुआ है। और इन जनरल क्या होता है कि छोटे मोटे Scratch में थोड़ा ही सा लगाना होता है तो ये काफ़ी लंबे समय तक चल भी जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। अब बात आती है कि रबिंग करने की, तो मैं आपको बताना चाहूँ कि इन जनरल घर में हमारे पास तो रबिंग का मशीन होता नहीं है, तो बेसिकली करना क्या है कि इस तरह का कोई भी माइक्रोफाइबर क्लोथ हो या साफ कपड़ा भी हो तो भी काम चल जाएगा। लेकिन इसे यूज़ करने से पहले मैं भी क्या करने वाला हूँ कि सर्कुलर मोशन में, कुछ इस तरह के मोशन में उंगलियों से, बस उंगली का ध्यान रखना ही कट नहीं जाए, आराम से जेंटली उंगलियों से इस तरह से रब करना है। उसके बाद मैं कपड़े का यूज करने वाला हूं। और वैसे बॉटल में यह भी लिखा हुआ है कि भाई इसे आपको डायरेक्ट सनलाइट में, ठीक है, सीधा जो सूरज की रोशनी होती है वहां पे धूप में इसे यूज नहीं करना, उस टाइम पे अच्छी तरह से काम नहीं करता है। तो मैं इसे फिलहाल तो इंडोर में यूज कर रहा हूँ, कोई इशू नहीं है। मैं इंडोर में पहले से अच्छी तरह से रब कर लेता हूँ यहाँ पे सर्कुलर मोशन में, उसके बाद कपड़े से मैं इसे रब करूंगा, सेम इसी तरह सर्कुलर मोशन में कपड़े से भी करूंगा, और ताकि तब तक करते रहूंगा जब तक ये पूरी तरह से अच्छी तरह से सूख नहीं जाए, तब तक मैं इसे सर्कुलर मोशन में इस तरह से रब करते जाऊंगा। चलिए अब मैं इस माइक्रोफाइबर जो क्लोथ है इससे भी धीरे धीरे सर्कुलर मोशन में इस तरह, इस तरह से रब कर देता हूँ। I don't know क्या रिजल्ट आने वाला है, क्योंकि जो स्क्रैचेस था वो बहुत ज़्यादा था। आपको क्या लगता है कि सही में ये क्लीन करेगा कि नहीं करेगा, इस टाइम पे आपको क्या लग रहा है, ये आप इस वीडियो में कमेंट जरूर से करें। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी जरूर से कर दे। चलिए मैं फटाफट इसे अच्छी तरह से सर्कुलर मोशन में कर देता हूँ। वैसे मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जब आप उंगली से करो तो इस बात का ध्यान रखें कि अगर आपका जो सरफेस है बहुत ज़्यादा रफ है तो उंगली कट सकता है, तो आप इस बात का ख्याल रखें। सीधा आप कपड़े से भी इसे यूज़ कर सकते हो, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि उंगलियों को यूज़ करना ही है, ठीक है। तो आप इस बात का ख्याल रखें। मैंने इसलिए किया क्योंकि मेरा जो सरफेस था वो बहुत ज़्यादा था, तो मैंने अच्छी तरह से स्प्रेड करने के लिए उंगलियों को यूज़ किया है। फिलहाल मैं सर्कुलर मोशन में जो कपड़ा है इसे इस तरह से कंप्लीट सरफेस में यहाँ पे इसी तरह से रब कर देता हूँ।
फ्रेंड्स अब आप देख लो कि जो रबिंग कंपाउंड है ये अच्छी तरह से सूख चुका है, ठीक है, ये सूख गया है। तो अब बारी है इसे वाइप आउट करने का। तो मैं क्या करता हूँ कि मैंने कपड़े को थोड़ा गीला कर लिया है और मैं इससे इसे साफ करता हूँ और इस बारी है फाइनल रिजल्ट की। तो आप देख लो मैं इसे साफ कर रहा हूँ, मैं आपको लाइव ही दिखा देता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे कट नहीं करूँगा क्योंकि जो रिजल्ट आया है वो आपके सामने होगा, ठीक है। ऐसा नहीं लगे कि भाई बाद में आपने कुछ और किया होगा। तो मैंने इसे वाइप आउट किया, अच्छी तरह से मैंने साफ़ कर दिया है। मैं एक बार इसे इधर इस तरफ से भी कर लेता हूँ, ओके। बाकी जो रिज़ल्ट है वो अभी आपके सामने है, ओके। एक बार अच्छी तरह से मैं इसे पहले साफ़ कर लेता हूँ। चलो ये ऑलमोस्ट साफ़ हो ही चुका है, ठीक है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख लो, ठीक है, आप खुद भी देख सकते हो कि रिजल्ट क्या आया है, ठीक है। स्क्रैचेस जो है वो काफ़ी हद तक, आप नीचे तक भी आके देख लो एक बार यहाँ पे, ठीक है, काफ़ी हद तक जो कलर वगैरह था, जो स्क्रैचेस थे, एक बार नज़दीक से आप यहाँ पे देख लो कि ये सारे कुछ यहाँ पे जा चुके हैं। मैंने आपको सिंपली प्रैक्टिकली जो करके दिखाया सब कुछ, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं छुपाया मैंने, सब कुछ यहाँ पे क्लियर रखा है। कम पैसे का ये प्रोडक्ट है, लेकिन आप देखो किस तरह से ये काम किया है। और अभी आप यहाँ पे देख लो बिफोर एंड आफ्टर मैं आपको दोनों दिखा दे रहा हूँ स्क्रीन पर, पहले कैसे दिखाई दे रहा था, उसके बाद जब मैंने रबिंग कंपाउंड को यूज़ किया है उसके बाद किस तरह के स्क्रैचेस गए हैं, कितना गए हैं, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। ये साफ साफ यहाँ पे अभी आप देख रहे हो, जो फाइनल रिजल्ट है वो आप देख रहे हो। और इस तरह से अगर आपके Bike वगैरह में, Scooter में, Car में, किसी भी गाड़ी में Scratch होगा तो आप समझ सकते हो कि किस तरह से ये प्रोडक्ट आपकी गाड़ी में काम करेगा और स्क्रैचेस को रिमूव करेगा।
तो फ्रेंड्स इस स्क्रैच रिमूवल क्रीम का रिजल्ट आपने अच्छी तरह से देख लिया कि Scooter में पहले कितना ज़्यादा Scratch था और बाद में जो रिजल्ट आया वो भी आपके सामने है। तो आपको क्या लगता है, आपके अकॉर्डिंग ये जो हमारा मोटोमैक्स का टू के रबिंग कंपाउंड है ये यूजफुल है कि नहीं है, ये आप इस वीडियो में कमेंट जरूर से करें। इन जनरल क्या होता है कि गाड़ियों में इतना ज़्यादा Scratch तो होता नहीं, जो कि मैंने आज की इस वीडियो में शो किया, तो उसके अकॉर्डिंग आप समझ सकते हो कि ये किस तरह से आपकी गाड़ियों में काम करने वाला है। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे, ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.